Good morning students, how are you all? I hope you are doing well. आप लोगों के हाफ ईयरली एग्ज़ाम ओवर हो गए हैं और ऑटम ब्रेक स्टार्ट होने वाले हैं, तो सब लोगों को बहुत मज़ा आ रहा होगा। दिवाली भी आने वाली है, है ना? तो अब आप लोगों का यूटी टू का कोर्स भी स्टार्ट हो गया होगा। तो चलिए हम लोग भी हमारे यूटी टू का फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो हमारे यूटी टू का फर्स्ट टॉपिक है सोब्रिक्यू। अब ये सोब्रिक्यू क्या होता है? सोब्रिक्यू का मतलब होता है, चलिए पहले हम यहाँ पढ़ते हैं, यहाँ पे क्या लिखा है। Some countries and cities have special names और phrases that describe that character of someone और something. These are called sobriquet. क्या मतलब हुआ? किसी भी पर्सन को, किसी भी चीज़ को, किसी भी कंट्री को, किसी भी जगह को, सिटी को, है ना, किसी स्पेशल नाम से जब बुलाया जाता है तो उसको बोलता है सोब्रिक्यू। जैसे एग्जाम्पल मान लो हम लोग बोलते हैं सन सिटी। सन सिटी मतलब Jodhpur. Pink city, pink city मतलब जयपुर। इसी तरीके से सबका अलग अलग जो होता है, किसी न किसी को स्पेशल नाम कुछ ना कुछ दिया जाता है, ठीक है। तो उसको हम लोग बोलते हैं sobriquet. Name these countries and cities from their sobriquets. Choose the correct answer from the help box. यहाँ पे जो हेल्प बॉक्स दिया हुआ है उसकी हेल्प बॉक्स की सहायता से हम लोगों को यहाँ पे कंट्रीज और सिटीज के नाम लिखने हैं। Number one, the gift of the Nile. Nile क्या है? नदी है, जो हम लोगों ने पढ़ा था, जो सबसे लॉन्गेस्ट नदी है वर्ल्ड की, ठीक है। तो गिफ्ट ऑफ नील मतलब नील के द्वारा दिया हुआ गिफ्ट कौन सा, कौन सी कंट्री है? तो वो है Egypt. The land of the rainbow. Wow, rainbow तो क्लाउड्स के आसपास ऊपर आसमान में स्काई में दिखाई देता है। तो लैंड ऑफ रेनबो मतलब, मतलब लैंड ऑफ रेनबो मतलब उस जगह पे बहुत सारे रेनबोज, बार बार रेनबोज, बहुत हरियाली वहां रहती होगी, बारिश होती होगी, तो वो जगह है Hawaii. The land of white elephants. Wow, हम लोगों ने ग्रे एलिफेंट देखे हैं, व्हाइट एलिफेंट्स देखे हैं क्या? तो मतलब जहाँ पे बहुत सारे व्हाइट एलिफेंट्स पाए जाते हैं वो है Thailand. The land of thunderbolt, ठीक है, वो है Bhutan. The land of thousand lakes, जहाँ पे बहुत सारी लेक्स है, वो कौन सी जगह है? Finland. The sugar bowl of the world. Sugar bowl मतलब शुगर का बड़ा कटोरा, कौन सी जगह है? क्यूबा, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा शुगर पाई जाती है, खेती की जाती है। The city of, the city of joy, जहाँ पे खूब सारी खुशियां हैं, हालांकि सब जगह बहुत सारी खुशियां हैं, लेकिन यहाँ पे सिटी ऑफ जॉय यहाँ पे क्यों बोला जाता है? क्योंकि यहाँ के लोग बहुत इंजॉय करते हैं, शायद इसीलिए वो जगह है कोलकाता। कोलकाता कहाँ है? इंडिया में। द लैंड ऑफ केक्स, अयो cakes, wow so yummy, Scotland.
Emerald Isles. Emerald Isle मतलब क्या होता है? एमराल्ड आइल किसको बोला जाता है? आयरलैंड को। ठीक है, इसके ऊपर जो वीडियो है वो मैं आपको भेजूँगी, वो आप ज़रूर देखिएगा तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। The city of seven hills मतलब सात हील्स का जो शहर है वो किसे बोलते हैं? रोम को। ठीक है, अब ये पढ़ते हैं। The Tibetan plateau is also known as the roof of the world since some of the world's highest mountain ranges begin here, है ना। तो तिब्बतन प्लेट्यू को जो है वो दुनिया की छत, रूफ भी बोला जाता है, दुनिया की छत भी बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे माउंटेन की रेंजेस स्टार्ट होती है। ओके, ये हमें याद करना है Tibetan plateau. Because of the Earth's tilted axis during summer in the northern hemisphere, the North Pole is tilted towards the sun. This results in long periods of daylight. This is why Norway and Alaska are both known as the land of the midnight sun. अब आप सब लोगों को पता है अर्थ जो है वो हल्की सी क्या है, अपने एक्सिस पे टिल्ट हुई हुई है, थोड़ी सी झुकी हुई है। आप सब लोगों ने सोलर सिस्टम में पढ़ा होगा। तो जब समर के टाइम में क्या होता है, गर्मियों के टाइम में क्या होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर नॉर्थ पोल जो होता है, जैसे होता है ना north pole and south pole, तो नॉर्थ पोल जो होता है वो जब सन अपने एक्सिस पे घूमता है तो वो जो नॉर्थ पोल है वो सन की तरफ आ जाता है। उसके लिए, उसके, उससे क्या होता है, this result in long periods of daylight. मतलब आप बोलते हैं ना कि गर्मियों में दिन बड़े होते हैं, सर्दियों में रातें बड़ी होती है, ऐसा बोलते हैं ना। तो वैसे ही क्या होता है, उसके रिजल्ट से जो दिन होते हैं वो बड़, बड़े होते हैं, है ना। This is why Norway and Alaska are both known as the land of the midnight sun. ठीक है, तो वहीं पर ही इसी वजह से नॉर्वे और अलास्का को दोनों को, दोनों सिटीज को क्या बोला जाता है, land of the midnight sun. हमें ये भी याद करना है। ओके, तो ये आज हम लोगों ने कर लिया पेज नंबर फोर्टी। ओके, तो आज की डेट भी आप लोग लगा दीजिएगा थर्टीन टेन ट्वेंटी। ओके, और आप लोग अपना काम कंप्लीट करके और लर्न भी कर लीजिएगा, और ये येलो वाला भी याद करिएगा। ओके, चलिए तब तक के लिए बाय बाय।